हेलो फ्रेंड असलाम वालेकुम वेलकम बैक टू माई चाइनल आप सब कैसे उम्मिद करती है आप सब ठीक होगे मैं भी अब बहुत बहुत अच्छी हूँ और यहापे मैं आप लोगों के साथ अपनी लंच रूटिंग शेयर करने के लिए यह लंच का टाइम है यह और अभ मैंंने जैए मेटी को छोटे हो तो अच्छी लग्ती है और यहाँ पर मैने मेटी को अच्छे से वाश करके रख शिए और यहां पर मैंने कुछ सेंग अनापीनट्ट को मैंने अच्छे से रोस्ट करके रख दी और जादा कुछ नहीं यह बस इस कड़ाई में एक दो मीडियम साइस के प्याज एड़ करूँगी प्याज जितना हो से के अच्छा रखता है प्याज महेंगा है तो थोड़ा कमी एड़ कर दी मैंने और हरी मिर्ची और थोड़ा सा सुतीला और अक्सर हम लोग के घर पे यही पसंद करते हैं सबजी खाना इसके अंदर पीनट्स भी मतलब सेंगदाना भी मैं डालती हूँ और जैसी ही तेल और प्याज और फ्राइ होने पे मिर्ची मैं उसके अंदर यह सबजी को मैंने अड़ कर दी सबजी बनती हैं लोगों फिर पताती है तेल को एक यह अजय AK weekendly फ्राइ कर देने का उसके आरी मिर्ची सुकी लाल मिर्ची हो इंदर लójका दे कर देन सबजी को मैंने पानी डहती कम डालते यह वाले सब्ची में आप लोगों को यह बात भी पता होगी जरूर तो उसके बाद फिर मैं अच्छे से वाश करके रग दीती पानी से निकालके अब मैं उसके अंदर वो दाल को भी एड कर दूगी और जैसी डाल को मैं एड करूंगे नो उसके बाद भी फिर मैं उसको अच्छे से हिलाऊंगी चमस से और फिर उसके अंदर थोड़ा सा लगपग मैं आदे ग्लास के भी कम पानी मैंने उसके अंदर एड करी और स्लो आज करके उसको मैं मेडियम आज पे छोड़ दी पकने के लिए जिससे हमारी सबजी पक जाए और यहां पर मैं सेंगद लेती हूं जादा नहीं दो तीन रोटी का या अटा गुनने का है तो मैं आटा वगरा भी फड़ाफट गुन लेती और लंच के लिए टाइम होता है ना मुझे आप लोगो को पता है में लंच लेके जाती हूं तो तो वड़ाफ़ा अटा गुन के तो मेरा हो गया है और जादा नी 15 मिनेटी लगा सब्जी को बनने के लिए पानी वगरा जादा डालने का नहीं इसमेती के सब्जी में और आप लोग इसे प्लीज ज़रूर एक गिन ट्राइ कीजियो बहुत इसी और बहुत यम्मी और बहुत टेस्टी वाली ये सब्जी बनती है तो देखो मैं लोगों को थोड़ा प्लेट में निठाल के बताऊंगे कि कितनी प्यारी माशाला कि खुबसूरत सब्जी बने थी और उतनी ही खाने में बहुत टेस्टी थी या ये आप लोगों को मैं बात बता दू देखो बिल्कुल भी पानी वगरा नहीं है इसमें एक दम सूकी सूकी सब्जी बनके रेडी है तो प्लीज आप लोग भी से एक दिन ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिए सब्जी तो बन गई सब्जी हटा के मैंने रख दी साथ में बॉयल हो रहा है इनके लिए और फिर यहां पर फड़ा फट रोटी बना की भी मैं ल कर लेटा है लंच रूटिंगों 11 बजबते कर दें तो वास इसे रहां पर यह लिए फिर से बात इसके भात में आप लोगों को डाय रेक तो बतार हुं मैं एक लोगों को लोगों से अर रात फिर यह मिलों गिर बंके और मैं के लिए favori कार्य यू आथ इसरी कुछाना इन लिए फ्रूट वगरा काट लेती हूं और फिर अभी तो मेरी जाने की तयारी है घाई वगरा एं मुझा भी शौवर भी लेना है तो ऐसा है और भी फिर इनका भी टिफीन देखो भर के हो चुका है फिर अभी मैं शौवर वगरा लूगी और फिर चली जाओंगी इनके पास तो ठीके फिर आप लोगों को मैं बाद में ही मिलूंगी शाम के टाइम पे बोल यहां पे हम लोग पार्क में आज चुकिया और मैं बहुत जादा बड़ बड़ कर रही थी बट हैर फोन नहीं लगाई ती ना तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था सुनने नहीं आ रहा था इसक आ रही है तो फिर मैंने उसको देखा अन रख्यों बाकी का मैंने उसे ओफ कर दियो यह देखो यह आप भी सेम प्रॉब्लम हो गई यह आप लोगों को सलाम कर रहे थे और वोइस नहीं आ रही थी तो मैंने बहुत चलो कोई बात नहीं है मैं से ओफ कर देती हूँ वोईस और फिर वह सवर करके मैं आप लोगों को तक पहुचा दूँगे कि आप लोगों को सलाम बोर रहते करके और हम लोगों को बहुत जादा थक चुके थे क्योंकि मैं भी न्यू न्यू हूँ यह तो इनको था बीट है यह तो पहले से जीम वगरा करते थे बट अभी कुछ द दिरे आदत हो जाएगी वोक करने की थोड़ा सा दोड़ लगा दे की तो मैं भी सही हो जाओंगी फिर और यहां पर थक के मैं बैड गई यहां पर आके और अपर हम लोग चाने वाले घर के लिए तो आप लोगों को यह छोटा सा वीडियो मेरा केसा लागा तो प्लीज मु मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अललाहाफिज बाई दुआ में याद रखना में और आप लिए याद रखूंगी और मैं आप लोगों को हर वक्त हर टाइम मिश करती हूँ आप लोग भी मुझे मिश करना जरूर चो ठीके याप मैं आप लोगों को छोटा स ये पार्क का व्यू दिखा रही थी चलो मिलते हैं बाग